नमस्कार बंधुओं, बहुत दिनों से मैं सोच रहा था कि अपने गाँव के बारे में जो हमारी जड़ है, पूरे चौहान, मुस्तफ़ाबाद, प्रतापगढ़, उसके बारे में थोड़ा हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ़ व्यू से कुछ आपसे बातें करूँ, कुछ इसके बारे में जानकारी साझा करूँ, अपनी फैमिली ट्री के बारे में बातें करूँ। तो काफ़ी मेहनत और काफ़ी प्रयास के बाद मैंने जानकारी इकट्ठा की है। वो पूरी तरीके से ऑथेंटिक है और वो पूरा फैक्ट बेस्ड है और वो काफ़ी रिसर्च के बाद जानकारी इकट्ठा हुई है, जो हमने अपने गाँव के इतिहास के बारे में इकट्ठा की है। उसके पहले मैं बताना चाहूँगा कि मेरा गाँव पूरे चौहान, मुस्तफ़ाबाद, प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। वो प्रतापगढ़ के मुस्तफ़ाबाद ग्राम सभा प्रतापगढ़ के बिल्कुल पश्चिमी छोर पर है, जो रायबरेली बिल्कुल बॉर्डर पर है। पश्चिम में आ, हमारे प्रतापगढ़ के रायबरेली है, पूरब में जौनपुर है, साउथ ईस्ट में इलाहाबाद है, साउथ में कौशाम्बी है, नॉर्थ में आ, हमारा सुल्तानपुर है, ईस्ट में जौनपुर है, ऑलरेडी हमने बोला। और उसके अलावा जो है नॉर्थ वेस्ट में गौरीगंज जो कि नया जिला बना है और वेस्ट में रायबरेली है, जैसा कि मैंने बोला। तो मुस्तफ़ाबाद जो हमारा पूरे चौहान है वो बिल्कुल सई नदी के किनारे पर है, बहुत ही सुंदर जगह है, आसपास जंगल है और नदी में हम लोग बचपन में नहा नहाने जाया करते थे, वहीं पर हमने तैरना सीखा और घंटों पूरा गर्मी की दोपहरी हम लोग जो है नदी में ही बिताते थे। आसपास बहुत सारे हम लोगों के आम के बाग हैं, वहाँ से आम तोड़ते थे, बाल्टी में पानी नदी से लेकर भर कर उसको हम लोग खाते थे। वो बहुत सारी चीज़ें हैं हम लोगों के घर परिवार के बहुत सारे लोग, कोई दिल्ली में, कोई कानपुर में, कोई अलग अलग शहरों में सब रहते थे। हमारे बराबर के बच्चे, हमारे चाचा जी के बच्चे और भी परिवार में बहुत सारे हमारे रिश्तेदार, हमारी उम्र के बच्चे आते थे, तो हम लोग मिलकर बहुत इंजॉय करते थे गाँव में। वो टाइम कभी हम भूल नहीं सकते हैं। वैसे हर आदमी अपने बचपन को याद रखता है। तो खैर यहाँ हम चल रहे हैं बात करने आपसे अपने गाँव के फैमिली ट्री के बारे में कि जो इतिहास है। एक्चुअली हमारी अभी इस समय अगर हम देखें तो हमारी आठवीं पीढ़ी है। अगर हम अपने बच्चे की बात करें हर्षवर्धन सिंह की, तो उसकी नौवीं पीढ़ी हमारे गाँव में। और हमारी जो ट्री, फैमिली ट्री है, वो शुरुआत जो होती है वो ठाकुर बख्श सिंह, जो कि लगभग 1800 ईस्वी में, मतलब लगभग 220-22 साल या 25 साल पहले वहाँ पर आकर वो बसे थे। पूरे चौहान को उन्होंने बसाया था नदी के पास में, सई नदी के पास में। और ठाकुर बख्श सिंह के तीन बच्चे थे, कालीदीन सिंह, देवी दीन सिंह, विश्वेश्वर सिंह और वैद्यनाथ। वैद्यनाथ सिंह के कोई बच्चे नहीं थे। तो जो फैमिली ट्री है ठाकुर बख्श सिंह से शुरू होती है, उनके तीन बच्चों के थ्रू ही आगे बढ़ती है। कालीदीन सिंह के दो बच्चे थे, अक्षयवर सिंह और जसवंत सिंह। और देवी दीन सिंह के तीन बच्चे थे, अर्जुन सिंह, महावीर सिंह और अतिवल सिंह।
और विशेश्वर सिंह के तीन बच्चे थे, दुर्गा बख्श सिंह, माता बदल सिंह और संकठा सिंह। तो यहाँ पर हम एक एक फैमिली ट्री को लेकर नीचे चलेंगे। सबसे पहले ठाकुर बख्श सिंह के जो बच्चे थे कालीदीन सिंह, उनके दो बच्चे जैसे हमने बोला थे अक्षयवर सिंह और जसवंत सिंह। जसवंत सिंह के कोई बच्चे नहीं थे। अक्षयवर सिंह के दो बच्चे थे, शमशेर सिंह और शिव प्रताप सिंह। शिव प्रताप सिंह जिनको हम लोग नीमर बाबा कह के जो हमने सुन रखा है उनके बारे में, उनके भी कोई बच्चे नहीं थे। शमशेर बहादुर सिंह के दो बच्चे थे, रण बहादुर सिंह और सुरेंद्र बहादुर सिंह। सुरेंद्र बहादुर सिंह को हम लोग कप्तान बाबा कहते हैं। कक्षा आठ तक जिस विद्यालय में हमने पढ़ाई की है उस विद्यालय के प्रधानाचार्य सुरेंद्र बहादुर सिंह ही हमारे टाइम में हुआ करते थे। बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी थे और उनकी अपनी ख्याति थी और उनके हर चीज़ में अपने तर्क हुआ करते थे। अब कालीदीन सिंह की ब्रांच को छोड़ के हम दूसरी ब्रांच की तरफ आते हैं, देवी दीन सिंह। देवी दीन सिंह के तीन बच्चे थे, जैसे हमने बोला, अर्जुन सिंह, महावीर सिंह और अतिबल सिंह। अर्जुन सिंह के दो बच्चे थे, राम सिंह और छविनाथ सिंह। राम सिंह के दो बच्चे हुए, कमलेश सिंह और धर्मेंद्र सिंह। छविनाथ सिंह का परिवार हमारे गांव से निकलकर उनको ससुराल में प्रॉपर्टी वगैरह मिली, वहां पर जाकर बस गए। गरीबपुर एक गांव है जो कि डेरवा बाजार के पास में, वहां जाकर वो बस गए। और उनके तीन बच्चे हुए छविनाथ सिंह के, रोंघई सिंह, राज बहादुर सिंह और मल्लू सिंह। अब हम शुरू करते हैं कि देवी दीन सिंह के जो तीन बच्चे थे, अभी हमने अर्जुन सिंह के बच्चों की बात की, अब हम महावीर सिंह के बच्चों की बात करेंगे। महावीर सिंह के बेटे का नाम था महादेव सिंह, एक ही बेटे थे उनके महादेव सिंह। और महादेव सिंह के बेटे हुए संत बख्श सिंह, जिसको हम जिनको हम लोग इंस्पेक्टर बाबा कहते थे। और दूसरे उनके बेटे हुए कुंवर बहादुर सिंह, जिनको हम लोग साधु बाबा कहते थे। कुंवर सिंह के कोई बच्चे नहीं हुए। संत बख्श सिंह के तीन बच्चे हुए, कमलेश सिंह, हरकेश सिंह और करुणेश सिंह। करुणेश सिंह को हम लोग मुन्ना चाचा बोलते रहे हैं गांव में। उसके अलावा अब हम देखते हैं कि देवी दीन सिंह के जो तीन बच्चे थे, अर्जुन सिंह, महावीर सिंह, उनकी फैमिली ट्री के बारे में हमने बात की। अब हम बात करेंगे अतिबल सिंह के बारे में। तीसरे भाई थे अतिबल सिंह। अतिबल सिंह के दो बच्चे थे, भगवंत सिंह और किशन सिंह। भगवंत सिंह के बच्चे थे पृथ्वीपाल पृथ्वीपाल सिंह, जिनको लपोदर बाबा कहते थे, उदयराज सिंह, शिवनायक सिंह, जिनको पंचम दादा कहते थे, और श्री सिंह। श्री सिंह के कोई बच्चे नहीं रहे और पृथ्वीपाल सिंह के, के सिर्फ बेटियां रही। और शिवनायक सिंह, जिनको हमने पंचम दादा बोला, उनके भी सिर्फ बेटियां ही रही। उदयराज सिंह के छह बेटे रहे। अवध नारायण सिंह, जिनको हम लोग घिर्राऊ दादा कहते थे, लेखराज सिंह, जिनको हम लोग रिखई दादा कहते थे, भारत सिंह, शत्रुघ्न सिंह, दशरथ सिंह और लक्ष्मण सिंह। इसके अलावा भगवंत सिंह दो भाई थे, जैसे मैंने बोला था। दूसरे भाई का नाम था किशुन सिंह। किशुन सिंह के एक ही बेटे थे जिनका नाम था काशी सिंह। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे स्वयंवर सिंह। देवी दीन सिंह के ठाकुर बख्श सिंह के बेटे थे देवी दीन सिंह और देवी दीन सिंह के बेटे थे स्वयंवर सिंह। जैसे मैंने बोला देवी दीन सिंह के चार बेटे थे, अर्जुन सिंह, महावीर सिंह, अतिबल सिंह और स्वयंवर सिंह। अर्जुन सिंह, महावीर सिंह और अतिबल सिंह की जो फैमिली ट्री है उसको मैंने ऑलरेडी बात कर ली है उसके बारे में। अब हम बात करेंगे स्वयंवर सिंह की फैमिली ट्री के बारे में, जिधर से हमारी खुद की रूट भी आती है, मेरी पर्सनल रूट भी आती है। स्वयंवर सिंह के तीन बेटे थे, रनवत सिंह, चौहरजा बख्श सिंह, रामपाल सिंह। रनवत सिंह के कोई बच्चे नहीं थे और उन्होंने मेरे बाबा जी मतलब मेरे ग्रैंडफादर हरिहर बख्श सिंह को गोद ले रखा था। वैसे मेरे बाबा जी रामपाल सिंह के बेटे थे, चौहरजा बख्श सिंह के बेटे थे, मेरे जो ग्रैंडफादर हरिहर बख्श सिंह थे। और कबीर सिंह, कबीर सिंह और हरिहर सिंह ये दो भाई थे, ये चौहरजा बख्श सिंह के बेटे थे। और कबीर सिंह के तीन बेटे हुए, जगत सिंह, भवानी भीख सिंह और रघुराज सिंह। और हरिहर बख्श सिंह से हमारी फैमिली ट्री आती है इधर, जिसमें मेरे फादर हुए सबसे बड़े बीरेंद्र बहादुर सिंह, फिर राजेंद्र बहादुर सिंह, योगेंद्र बहादुर सिंह और सबसे छोटे मेरे चाचा जी महेंद्र सिंह, महेंद्र बहादुर सिंह। तो इस तरीके से फैमिली ट्री आती है। अब हम बात करेंगे, आ, हमने शुरू में बोला कि ठाकुर बख्श सिंह के चार बेटे थे, कालीदीन सिंह, देवी दीन सिंह, विशेश्वर सिंह और बैद्यनाथ सिंह। कालीदीन सिंह और देवी दीन सिंह के फैमिली ट्री के बारे में हमने बात कर लिया है। अब हम बात करेंगे विशेश्वर सिंह। एक एक चीज हमसे रह गया है, यहाँ पर छूट गया था, जिसको मैं फिर से बात करना चाहूंगा कि स्वयंवर सिंह के तीन बेटे थे, रनवत सिंह, चौहरजा बख्श सिंह, रामपाल सिंह। चौहरजा रनवत सिंह को ने मेरे बाबा जी को गोद लिया था और चौहरजा बख्श सिंह से मेरी खुद की फैमिली ट्री है। और रामपाल सिंह के बेटे का नाम था शारदा सिंह। उनके दो बच्चे हुए, स्वामीनाथ सिंह और तालुकदार सिंह। अब हम आते हैं इधर विशेश्वर सिंह की तरफ। मतलब ठाकुर बख्श सिंह के चार बच्चे थे, कालीदीन सिंह, देवी दीन सिंह, विशेश्वर सिंह और बैद्यनाथ सिंह। हमने शुरू में ही बताया कि बैद्यनाथ सिंह के कोई बच्चे नहीं थे। अब हम फैमिली ट्री विशेश्वर सिंह की तरफ से देखेंगे। विशेश्वर सिंह के तीन बच्चे रहे, दुर्गा बख्श सिंह, माता बदल सिंह और संकठा सिंह। दुर्गा बख्श सिंह के एक ही बेटे थे जिनका नाम था राम नरेश सिंह, जिनको हम लोग वैद बाबा कहते थे या लुट्टुर बाबा कह के बुलाते थे। उनके बच्चों के नाम रहे चित्रसेन सिंह, जिनको हम लोग जय श्री राम बाबा कहते हैं। दूसरे बेटे का नाम है उग्रसेन सिंह, तीसरे बेटे रहे इंद्रसेन सिंह, चौथे रहे भीम सिंह और पांचवे रहे नन्हे सिंह। राम जैसा हमने बताया, विशेश्वर सिंह के तीन बेटे थे, दुर्गा बख्श सिंह, माता बदल सिंह और संकटा सिंह। तो हमने दुर्गा बख्श सिंह का फैमिली ट्री देख लिया है, अब माता बदल सिंह का हम फैमिली ट्री देखेंगे। माता बदल सिंह के चार बच्चे रहे, हरिप्रसाद सिंह जिनको हम सरपंच बाबा कहते थे, झूरी जिनके एक बेटी थी सिर्फ, गूंगा बाबा थे, उनके कोई बच्चे नहीं थे, कल्लू सिंह जो कि हमारे गांव में लगभग 105 साल पहले रॉबरी हुई थी, चोरी हुई थी, डकैती हुई थी उस समय, 100 साल से भी ज़्यादा पहले, उसमें उनकी डेथ हो गई थी आग में जलकर। तो ये जो डकैती हुई थी हमारे गांव में वो हुई थी उस समय अक्षयवर सिंह के टाइम पर, और ये तीसरी पीढ़ी थे ठाकुर बख्श सिंह जिन्होंने हमारे गांव को बसाया था, उनके बेटे थे कालीदीन सिंह, कालीदीन सिंह के बेटे अक्षयवर सिंह थे, उनके टाइम पे रॉबरी हुई थी, ये डकैती हुई थी। और हरिप्रसाद सिंह जिनको हम सरपंच बाबा कह रहे हैं, वो उस समय लगभग एक महीने के थे जिस समय हमारे गांव में डकैती हुई थी, और वही एकमात्र चोरी की घटना पिछले 220-25 सालों के इतिहास में हमारे गांव में हुई है। उसके बाद फिर हम इधर आ जाते हैं हरिप्रसाद सिंह जिनको हम सरपंच बाबा कहते हैं, उनके तीन बच्चे हुए, गंगा बख्श सिंह जो हमारे मौसा भी हैं, सूर्य सूर्य बख्श सिंह और गया बख्श सिंह जिनको हम लोग ठेकेदार बाबा कहते थे। संकठा सिंह के आ, बच्चे हुए शीतला सिंह और रतन सिंह। शीतला सिंह के बच्चे हुए जिनको हम लोग हवलदार बाबा कहते थे, और कुबेर सिंह, त्रिभुवन सिंह, त्रिभुवन सिंह को हम लोग नेता बाबा भी कहते थे। और हवलदार बाबा के तीन बच्चे हमारे हुए, दद्दन सिंह, बब्बन सिंह और अनिल सिंह, यानी लल्लन सिंह जिनको लल्लन चाचा हम लोग कहते हैं। कुबेर सिंह के दो बच्चे हुए, चंद्रसेन सिंह और रज्जन सिंह हुए। और त्रिभुवन सिंह जिनको हम हमने अभी बोला कि हम नेता बाबा हम लोग कह के बचपन में बुलाते थे, उनके दो बच्चे हुए, अरुण सिंह और गुड्डू सिंह। और जो रतन बाबा थे हमारे, रतन बाबा हमने पहले ही बताया कि संकटा सिंह के दो बच्चे हुए, शीतला सिंह और रतन सिंह। रतन सिंह की जो फैमिली ट्री है उनके दो बच्चे हुए, जुगराज सिंह जिनको हम लोग साईं बाबा कहते थे, और रामेश्वर सिंह। रामेश्वर सिंह के तीन बच्चे हुए, उदय भान सिंह, सूर्यभान सिंह और चंद्रभान सिंह। जुगराज सिंह साईं बाबा के एक ही बेटे रहे, शिवसेवक सिंह। तो ये रही हमारी फैमिली ट्री। अगर हम अपनी पर्सनल बात करें तो ठाकुर बाबा से हमारे गाँव की शुरुआत होती है, फिर उसके बाद देवी दीन सिंह उनके बेटे होते हैं। देवी दीन सिंह के बेटे जो है स्वयंबर सिंह थे। स्वयंबर सिंह के बेटे चौहरजा बख्श सिंह थे। चौहरजा बख्श सिंह के बेटे हरिहर बख्श सिंह थे। हरिहर बख्श सिंह हमारे ग्रैंडफादर हुए। हरिहर बख्श सिंह के बेटे बीरेन्द्र सिंह जो कि मेरे फादर हुए और फिर उनके बच्चे मैं हुआ। मेरी सातवीं पीढ़ी है, सेवन जनरेशन मेरी है, अभी चल रही है। इसका मतलब मेरे बच्चे तक आने तक आठवीं जनरेशन है। और इसके अलावा और मैं बताना चाहूँगा कि हमारे गाँव में एक और परिवार है, वो भी लगभग 100 से 105 साल पहले आकर बसा, वो भी चौहानों का ही परिवार है, राजपूतों में चौहानों का ही परिवार है। और उनके जो पुरखे हैं उनका नाम था मंगल सिंह, वो लगभग 100 से 105 सौ 105 साल पहले आकर बसे। उनके दो बच्चे रहे, तीन बच्चे रहे, ब्रजभूषण सिंह, लखन सिंह और सिन्नेत सिंह। ब्रजभूषण सिंह के बच्चे रहे अहिवरन सिंह और लखन सिंह के बच्चे रहे मलखान सिंह, अंजनी सिंह और पवन सिंह और सिन्नेत सिंह के बेटे रहे भानु सिंह। तो ये हमारे परिवार का फैमिली ट्री हुआ। और जैसे मैंने शुरू में ही आपको बताया कि हमारा गांव नदी के किनारे पर है, सई नदी के किनारे पर है, आसपास बहुत सारा जंगल है। बचपन में हम लोग उन जंगलों के बीच में बहुत सारा विचरण करते थे। बचपन के खेल हम लोग खेला करते थे, कबड्डी हुआ करती थी, हम लोग क्रिकेट भी खेलते थे, कुछ बच्चे वॉलीबॉल भी खेलते थे और और भी तमाम तरह के जो गांव के लोकल गेम थे वो सब हम खेलते थे। और सबसे ज़्यादा मनोरंजन का साधन हमारी सई नदी होती थी, जिसमें हम लोग जो है नौका चलाते थे, तैरते थे। और तीन घाट है हमारे गांव में, उन घाटों पर हम लोग एक घाट से दूसरे घाट तक घूमते रहते थे। नदी की काफ़ी गहराई है हमारे यहाँ, इवन कुछ प्लेसेस है जहाँ शायद हाथी भी ऊपर तक नहीं आ पाएगी, पानी के अंदर डूब जाएगी। तो वो बचपन के दिन अभी भी बहुत हम लोग मिस करते हैं, जैसा कि आप में से बहुत लोग अपने बचपन को याद करते होंगे। कभी आप में से किसी को टाइम हो, कभी हमारे आसपास से गुजरिए और हम भी अपने गांव में हो, तो ज़रूर मिलने के लिए हम आप सबको इनवाइट करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.